नमस्कार दोस्तों, मैं advocate Amit Kumar Gupta अपने income tax के केसेस की सीरीज़ में आज जो केस आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा वो prosecution पर है। इस केस में Department ने असेसी के अगेंस्ट जो है prosecution फाइल किया Section 276C और Section 277 में। Section 276C जो है वो wilful attempt to evade tax पर है, जिसका मतलब यह है कि यदि असेसी कोई जानबूझ करके टैक्स की चोरी करता है तो income tax Department उसके अगेंस्ट prosecution जो है वो फाइल कर सकता है। Section 277 जो है वो False statement in verification पर है कि यदि कोई असेसी कोई भी स्टेटमेंट को जानबूझ करके, गलत स्टेटमेंट को जानबूझ करके वेरीफाई करता है तो Department उसके लिए भी असेसी के अगेंस्ट जो है वो prosecution फाइल कर सकता है। इस सेक्शन को के ऊपर केस बनाने का जो मेन लॉजिक है वो ये है कि फ्रेंड्स, हमको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जब कभी भी हम कोई income tax में कोई भी स्टेटमेंट साइन करके देते हैं, चाहे वो Section 133(6 का रिप्लाई है, कोई कंफर्मेशन साइन करनी है, तब हमको ये ध्यान रखना है कि हमको उसको चेक करना होगा कि वो स्टेटमेंट ठीक है या नहीं, क्योंकि यदि वो स्टेटमेंट गलत पाई गई तो Department उस स्टेटमेंट को वेरीफाई कर, गलत वेरीफाई करने के लिए भी हमारे अगेंस्ट prosecution जो है वो लॉन्च कर सकता है। इसलिए हमको किसी भी ऐसी प्रैक्टिस से बचना है जहाँ पे हम कोई गलत बयानबाजी करते हैं या कोई गलत वेरिफिकेशन करते हैं। बहरहाल इस केस में Department ने असेसी के अगेंस्ट 3 लाख रुपए की इनकम कंसील करने का मुकदमा लॉन्च किया Section 276C और 277 के अंदर। बाद में असेसी जो है वो अपनी इस लड़ाई में Settlement Commission चला गया, क्योंकि, अ, उस असेसमेंट ईयर से रिलेटेड जब उसका केस चल रहा था, और Settlement Commission ने उसकी एप्लीकेशन को admitt कर लिया। जब ये एप्लीकेशन Settlement Commission ने admitt कर लिया तो उसके बाद क्योंकि ऑलरेडी असेसी के अगेंस्ट Department जो है वो Section 276C और 277 के अंदर prosecution फाइल कर चुका था, तो सीआईटी साहब ने उस prosecution को लॉन्च किया असेसी के अगेंस्ट। असेसी ने देखा कि उसको prosecution का नोटिस आया है, तो असेसी ने जो है वो PUNJAB AND HARYANA HIGH COURT में रिट फाइल करी, ये प्ली लेते हुए कि क्योंकि असेसी जो है वो Settlement Commission जा चुका है तो इसलिए Department जो है वो prosecution को अब जो है वो फॉलो नहीं कर सकता और उसको कंटिन्यू नहीं कर सकता जब तक कि वो Settlement Commission में उसका मैटर चल रहा है। PUNJAB AND HARYANA HIGH COURT ने इस मैटर का अध्ययन किया और उसके बाद ये पाया कि Settlement Commission में असेसी की एप्लीकेशन एडमिट होने का ये मतलब नहीं है कि असेसी को किसी भी prosecution जो उसके अगेंस्ट चल रहा है उस सालों के लिए उससे उसको छुटकारा मिल गया है। कहने का मतलब ये है कि admitting of application by the Settlement Commission is not a bar for the department to continue और launch the prosecution against the assessee. तो PUNJAB AND HARYANA COURT ने पूरे मैटर को स्टडी करते हुए ये पाया कि पहली बात तो इसमें जो Department है वो पहले ही prosecution फाइल कर चुका था और जब असेसी की एप्लीकेशन Settlement Commission में एडमिट हुई तो उस वक्त भी कमीशन ने कोई ऐसी बात नहीं कही थी, कही थी अपनी उसमें एडमिट करने पे कि हमारे इस एप्लीकेशन को एडमिट करने का ये मतलब निकाला जाए कि कोई भी prosecution असेसी के अगेंस्ट जो है वो अब नहीं चलेगा जब तक ये एप्लीकेशन हमारे पास पेंडिंग है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बड़ी इंटरेस्टिंग फाइंडिंग जो है वो PUNJAB AND HARYANA HIGH COURT ने दी कि सेटलमेंट में, Settlement Commission में एप्लीकेशन एडमिट होने का मतलब ये नहीं निकाला जा सकता कि Department जो है वो असेसी के अगेंस्ट prosecution जो है वो कंटिन्यू नहीं कर सकता। तो PUNJAB AND HARYANA HIGH COURT ने Department के फेवर में अपना डिसीज़न दिया और ये कहा कि ये prosecution जो पहले फाइल हो चुका है Department इसको कंटिन्यू कर सकता है। फ्रेंड्स, इस केस को डिस्कस करने का जो मेन मोटो मेरा ये है वो ये है कि हमको कोई भी Department में गलत बयानबाजी करने से, कोई भी गलत डॉक्यूमेंट्स देने से बचना चाहिए, क्योंकि अब तो खैर prosecution के लिए टैक्स की लिमिट 25 लाख रुपए हो गई है, आ, लेकिन इस केस में तो Department ने खाली 3 लाख रुपए के लिए जो है वो असेसी के अगेंस्ट जो है वो prosecution फाइल किया। तो friends, I hope that the deliberation of this case will help you in understanding the, uh, provisions of section 276C, 277 and simultaneously the provisions of section 245C and 245D. Once again, I am repeating the name of the case. The name of the case is Angels Immigration and Educational Consultants Private Limited and others versus Union of India and another, and the case has been reported in 429 ITR at page number 1. Thank you friends. Thank you.